हेलो दोस्तों, Cooking Hix में आपका फिर से स्वागत है। आज आपको बताएंगे चावल बनाने का तरीका। अगर आपके भी चावल खिला खिला नहीं बनते हैं तो आपको यहाँ पे कुछ टिप्स देंगे। तो चावल पकाते समय सावधानी बरतनी बेहद ज़रूरी होती है, क्योंकि गलती से भी अधिक पानी डल जाए तो चावल गीला या चिपचिपा बन जाता है। ऐसा चावल खाने से स्वाद भी बिगड़ जाता है, इसका स्वाद भी नहीं आता है। क्या आपके भी चावल खिले खिले नहीं बनते हैं? तो परेशान बिल्कुल भी मत होइए। चावल बनाते समय सावधानियाँ थोड़ा सा बरत लेंगे तो आपके भी जो चावल बनेंगे वो बहुत ही खिला खिला भी बनेंगे और उसमें स्वाद भी रहेंगे, क्योंकि गलती से भी अधिक पानी डल जाए तो चावल गीला या चिपचिपा बन जाता है। तो ये चावल तो स्वाद में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है और ये थोड़ा सा देखने में भी अच्छी नहीं लगती है। तो आपको हम यहाँ पे कुछ टिप्स देंगे चावल बनाने का, जिसे आप फॉलो करके एकदम खिला खिला सा चावल बना लेंगे। तो नींबू ऐड कर सकते हैं आप। जब चावल को नॉन स्टिक बनाने के लिए आप चावल में थोड़ा नींबू का रस ऐड कर सकते हैं। इससे चावल में मौजूद एक्स्ट्रा पानी सूख जाता है, जिसकी वजह से चावल आपस में चिपकते नहीं हैं और टूटते नहीं हैं, साथ ही चावल खिले खिले बनते हैं। तो चावल पकाते हैं तो जिसे कि चावल घुट जाते हैं और आपस में चिपक जाते हैं। ऐसे में चावल पकाते समय इनको हमेशा हाई फ्लेम पर पकाना ही बेहद बेहतर रहता है। इसके साथ ही अगर आप चावल पकाते टाइम दो मिनट तक cooker का ढक्कन खुला रखते हैं तो इससे भी चावल चिपकते नहीं हैं। तो जब भी, भी आप चावल का प्रेशर पूरा निकालें तो उसे कुछ मिनट के लिए खुला रहने दें। उसे जब आप खुला रखेंगे तो उसका जो एक्स्ट्रा भाप है वो निकल जाते हैं। इससे चावल आपस में चिपकते नहीं हैं और खिला खिला सा बनते हैं, जो खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगती है। अगला जो टिप्स है, कॉटन के कपड़े की हेल्प ले सकते हैं आप। अगर चावल पकाते समय चावल में पानी ज़्यादा हो जाए तो आप इसको सही करने के लिए कॉटन के साफ कपड़े की हेल्प ले सकते हैं। इसके लिए आप चावल पकाने के बाद इसको निकालकर सूती कपड़े पर रखें और हल्के हाथों से इसे निचोड़ दें, एकदम हल्के हाथों से। इसके साथ ही इनकी खिला खिला बनने के लिए आप चाहें तो चावल को 10 मिनट के लिए कपड़े पर फैला कर भी रख सकते हैं, यानी उसे फैला दीजिए। अगर चावल थोड़ा सा ज़्यादा लूज हो गया है और आप चाहते हैं खिला खिला रहे तो उसे कोई कॉटन कपड़ा पर आप उसे थोड़ा देर के लिए फैला कर छोड़ देंगे ना, तो वो जल्दी से वह उसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाती है, ठंडा हो जाता है, जिसके कारण आपका चावल एकदम खिला खिला सा रहता है। अगला जो टिप्स है वो आप ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जी आप सही सुन रहे हैं, हमने ब्रेड ही बोला है। चावल में अगर पानी एक्स्ट्रा हो जाए तो इसको सुखाने के लिए आप ब्रेड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके लिए ब्रेड के दो तीन स्लाइस लेकर इनको कुछ समय के लिए बने हुए चावल के ऊपर रख दें। इससे ब्रेड के स्लाइस चावल में मौजूद एक्स्ट्रा पानी सोख लेंगे और चावल चिपकेंगे नहीं, साथ ही ये खिले खिले भी दिखाई देंगे। तो इस तरीके से आप ब्रेड के स्लाइस का हेल्प लेकर और आप चावल खिला खिला बना सकते हैं, क्योंकि हम प्रतिदिन खाना बनाते हैं और हमसे कुछ ना कुछ मिसिंग हो जाती है। या फिर अभी जो नए बच्चे हैं पढ़ाई करने के लिए बाहर जाते हैं, उनको तो खाना बनाना बिल्कुल भी नहीं आता है। रोटी बनाना तो बहुत ही मुश्किल होती है उनके लिए। तो आप चावल ही बनाइए तो उसमें भी थोड़ा पानी ज़्यादा कम या ज़्यादा रखा जाता है। तो आप इस तरीके के अगर ज़्यादा पानी रखा गया है, चावल गीला हो गया है, तो इन सारे टिप्स को आप फॉलो करके उसे ठीक कर सकते हैं। अगला जो है, आप इस बात का ध्यान रखें कि चावल को नॉन स्टिकी और परफेक्टली पकाने के लिए ज़रूरी है कि अच्छी क्वालिटी के चावल का आप इस्तेमाल करें। साथ ही चावल में पानी की मात्रा का भी ध्यान रखें। आपको बता दें कि चावल पकाते टाइम इसमें पानी की मात्रा दोगुना रख सकते हैं। इस तरह से चावल आपके चिपकेंगे नहीं, साथ ही खिला खिला रहेंगे। तो हम लोग प्रतिदिन जब भी खाना बनाते हैं तो चावल बनाते हैं तो हम जितना चावल रखते हैं ठीक उसके दोगुना पानी रखते हैं। जैसे एक गिलास हमने चावल रखा तो उसी गिलास से हम दो गिलास पानी रखते हैं। आप ऐसा करके देखिएगा, आपको कोई टिप्स फॉलो करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी चावल हमेशा की तरह परफेक्ट बनेगी, सॉफ्ट बनेगी, स्वादिष्ट बनेगी। चावल बनाने से रिलेटेड अगर आपके मन में किसी भी प्रकार के प्रश्न चल रहे हैं तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक बटन दबाइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks.